देखिए एक्चुअली डेल्टा प्लस जो है, आप ये सुने होंगे कि जो ये सेकेंड वेव आई थी, इसमें डेल्टा वेरिएंट का बहुत बड़ा रोल था।
नमस्कार, मैं अजय यादव और स्वागत है आपका the hind warrior news में, जहां हम उठाते हैं आपकी आवाज सच के साथ। haryana के लिए खतरे की घंटी बज चुकी है। haryana में कोरोना के डेल्टा प्लस वेरिएंट की एंट्री हो चुकी है। जी हां, मामला सामने आया है haryana के faridabad के ईएसआईसी अस्पताल से। faridabad ईएसआई मेडिकल कॉलेज के deputy dean doctor A K Pandey ने बताया कि यह केस कल शाम को डिटेक्ट हुआ था। इसके लिए हमने जिला प्रशासन के साथ-साथ haryana के स्वास्थ्य विभाग के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी को भी सूचित किया है। जिला प्रशासन यह जांच करके डेल्टा प्लस वेरिएंट का पेशेंट किन-किन लोगों के संपर्क में आया है। उन्होंने मरीजों की पहचान बताने से इनकार करते हुए कहा कि यह नहीं बताया जा सकता, यह काफी कॉन्फिडेंशियल। उन्होंने बताया कि कोरोना पॉजिटिव आने वाले 5% देश रैंडम सैंपलिंग करके जीनोम टेस्टिंग करवाते हैं। इसके अलावा जिन लोगों को दोनों वैक्सीन लग चुकी है उसके बाद भी वह अगर पॉजिटिव आते हैं तो उन लोगों को भी जिन्होंने टेस्टिंग कराई है उसी के बाद डेल्टा प्लस वेरिएंट का खुलासा हो पाता है। डॉक्टर पांडे ने बताया कि यह काफ़ी खतरनाक है और इससे बचने के लिए हमें एहतियात रखनी जरूरी है। गृह मंत्री के आदेश के बाद मरीज के संपर्क में आए सभी लोगों की तलाश की जा रही है।
देखिए एक्चुअली डेल्टा प्लस जो है, आप ये सुने होंगे कि जो ये सेकेंड वेव आई थी, इसमें डेल्टा वेरिएंट का बहुत बड़ा रोल था। माने अराउंड 47 टू 52 परसेंट के बीच केसेस जो है अक्रॉस इंडिया, जिसकी वजह से बहुत सीरियस केस ये डेल्टा वेरिएंट थे। अब ये डेल्टा प्लस जो है उसी का, जैसे ये B one six one seven, B one six one seven delta variant थी, अब ये ए वाई वन उसी का B one six one seven point two में अगेन दिया गया कि डेल्टा प्लस वेरिएंट डिटेक्ट हुई। ये ऑलरेडी कुछ और भी कंट्रीज़ में जा चुकी है। डेल्टा वेरिएंट तो ऑलरेडी आप देख ही रहे होंगे कि बहुत सारी country including Europe, UK, US, Canada, Australia सब जगह जा चुकी है। पर नेक्स्ट जो ये जो वेरिएंट्स ऑफ कंसर्न जिसको डब्ल्यू एच ओ ने डिक्लेयर किया वी ओ सी, इसकी रीजन क्यों ये वेरिएंट्स ऑफ कंसर्न है, क्योंकि ये हाईली इन्फेक्टिव है, ये बहुत ज़्यादा ट्रांसमिस और फास्ट, डेल्टा वेरिएंट ऑलरेडी था, ये उससे भी फास्ट स्प्रेड करता है। तो थोड़ा सा लोगों को सचेत रहने की ज़रूरत है, क्योंकि इंडिया में भी ये अराउंड 50 प्लस केसेस आ चुके हैं, ज़्यादा ही आ चुके हैं। और ये डेफिनेटली haryana में इसकी अभी फर्स्ट एंट्री हुई है, जो ए वाई ए वाई वन इसको बोलते हैं हम लोग, जो डेल्टा प्लस वेरिएंट है, ये होल जीनोम सीक्वेंसिंग के बाद पता चलता है।
ये कब यहाँ पर पता चला था आपको, कैसे इसकी रिसर्च हुई थी?
देखिए, एक्चुअली एक तो ऑलरेडी एक प्रोटोकॉल है गवर्नमेंट का भी कि कोई भी जो R T P C R lab है या जो कोविड हॉस्पिटल है, वहाँ से हर महीने जो सैंपल की जाती है रैंडम, एक तो five percent of total positive, दूसरा है कि जितने री इन्फेक्शन केसेज आते हैं, एक बार के बाद दूसरी बार भी हो गया, तो उन लोगों के सारे सैंपल, और कोई भी फॉरेन रिटर्न या तो फॉरेन सिटीजन हो या इंडियन सिटीजन फॉरेन ट्रेवल करके आया हो, तो उनमें अगर पॉजिटिव आता है तो वो सारे पॉजिटिव सैंपल्स को I G I B whole genome sequencing के लिए भेजी जाती है। ये एक ट्रेंड है जो हम लोग हर महीने भेजते हैं। बट ये जो आया है, डिटेक्ट हुआ है, ये उससे नहीं हुआ है। हम लोग, हमारा ई एस I C का एक डी बी टी जो T H S I faridabad में इंस्टीट्यूट है और एक मल्टी सेंटर रिसर्च प्रोजेक्ट चल रहा है, ये लास्ट वन ईयर लगभग हो गया। हम लोग फर्स्ट वेव में भी कलेक्ट किए थे, इस बार भी किए थे। तो उसमें एक प्रोजेक्ट में हम लोगों का कुछ सैंपल अराउंड 165 का हम होल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए, उसमें आई जी आई भी पार्टनर है उस रिसर्च में, तो उनको हम लोग भेजे थे। तो जब ये एनालिसिस चल रहा है तो जैसे ही पॉजिटिव होता है तो दे आर अलर्ट कि कोई भी अगर ये डेल्टा प्लस वेरिएंट या कोई भी, ये तो एक आया, एनी म्यूटेशन डिटेक्ट होता है तो वो इमीडिएटली इन्फॉर्म करते हैं।
इसी तरह की तमाम बड़ी अपडेट्स देखने के लिए देखते रहिए the hind warrior news. हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए।